पलवल से लाए गए छे हत्याओं के आरोपी नरेश को हेड इंजरी, ब्रेन हेमरिज के चलते दिली के सबदर्जरंग अस्पिताल में रेफर कर दिया गया है भारी पुलिस बल के साई में साइको किलर को बेहोशी की हालत में दिली ले जाया गया गौर तलब है कि जब सुभर आरोपी को फिर्दबाद के सरकारी इस्पिताल में लाया गया था वे तभी से ही बेहोशी की हालत में था आरोपी जॉक्टरों के अनुसार आरोपी के कई चेस्टों के अलावा सीडी स्कैन भी करवाए गया और सिडी स्कैन के रिपोर्च में हेड इंजरी को दिखाते हुए डॉक्टर ने उसे रैफर किया डॉक्टर का कहना था कि इसे सर पर हेड इंजरी है और हो सकता है नियूरो सरजिन इस केस में ऑपरेशन करे उन्होंने कहा कि यह साफ तौर पर कहा नहीं जा सकता है कि यह हैड इंजरी अभी है या पुरानी पेशेंट अभी भी मतलब फुली कॉंशिस नहीं है उसा ग्लासगो कॉमा स्केल 8 x 15 है जो कि नॉमल पेशेंट को जब लाया था उस्टैम भी सस्पेक्टिड है इंजरी थी उसका मनें सीटी करा लिया सीटी कंदर है इंजरी आई है सब रहे कुना धेमरी जाया सीटी पेशें हैं तो इस टाइम पेशेंट का इजामिन किया था प्यूपिल्स श्लगिस रिएक्टिंग थे और पेशेंट उस टाइम भी अनकोंशे सीथा नम दर्शकों के लिए संब्जना चाहा है तो जी सीएस कॉमा स्केल होता है जो कि मतलब कॉंशे मतलब हैड इंजरी में मतलब करते हैं तो इसके सर में हेड इंजरी है हाँ सर में हेड इंजरी है सीटी के अंदर रिपोर्ट के अंदर हेड इंजरी कंफार्म हो दिए